नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है मित्रो आप सपने में जो कुछ भी देखते हो उसका संबंध आपकी वास्तविक जीवन से होता है यानि वर्तमान में आपके साथ क्या चल रहा है और इसका दूसरा अर्थ या मतलब होता है कि आपके भविशे में क्या होने वाला है सपने में आपको क्या दिखाई देता है और आपको क्या संकेत मिलते हैं ये वो लोग समझ सकते हैं जो कि जोतिश और सौपन शास्त्र को अच्छे से जानते हो मित्रो सबसे पहले हम आपको ये बता दें कि सपने में हाथी का आना या सपने में हाथी को देखना बहुत ही शुब मना जाता है सपने में हाथी का आना जोतिश, शास्त्र और सोपन शास्त्र के अनुसार बहुत शुब होता है यह सुक समरिदी का परतीक मना जाता है फरक किस बास से पढ़ता है कि आपने हाथी को सबने के अंदर कैसे देखा है यदि आपको सबना आता है और उसमें आप हाथी की सावारी करते हैं तो यह है आने वाले भविशे में सुख शान्ती, आने वाले भविशे में आर्थिक स्थिती में सुधार होना आदी संकेत देता है जो कि आपके पक्ष में होते है यदि आप सपने में एकदम खड़ा हुआ हाथी देखते है यानि हाथी हिल डूल नहीं रहा तो ऐसा होना भविशे में, कामकाज में, वेवसाय धंदे में किसी प्रकार की बाधा आने का संकेत देता है यदि आप सपने में हाथी और हथनी का जोड़ा देखते हैं तो इसका यह अर्थ होता है कि यदि आपकी शादी हो गई है और मन मोटाव चल रहा है किसी बात को लेकर तो वो दूर होगा यदि आप गुवारे हैं तो आपकी लव लाइफ अच्छी होगी थोड़ा सा सही परियास करने से आप अपने मन चाहे जीवन साथी को पा सकते हैं यदि सपने में आपको जुमता हुआ या खुश हाथी दिखाई देता है तो ऐसे सपने का अर्थ होता है कि आने वाले जीवन में आपकी आर्थिक स्थेती बहुत मचबूत होगी धन की यदि आपको कमी आ रही है तो वो दूर होगी सपने में हाथी हतनी के साथ छोटा हाथी का बच्चा दिखाई देना उन लोगों के लिए शुब संकेत माना जाता है जो की संतान प्राप्ती के लिए परियास कर रहे होते हैं ऐसे सपने का दूसरा अर्थ होता है कि आपको भविश्य में धन की कमी जो आ रही है वो दूर होगी और घर में सुक शान्ती बढ़ेगी यदि आप सपने में हाथी को कुछ खाते हुए देखते हैं तो इसका अर्थ होता है आपको भविशे में धन की प्राप्ती होगी यदि आप ऐसा सपना देखते हैं जिसमें आप हाथी को कुछ खिला रहे हैं तो इसका अर्थ होता है कि सामाजिक रूप से आपका लेवल पहले से भैतर बनेगा यदि सपने में हाथी आपके पीछे पड़ा हुआ है आपको नुकसान पहुंचाना चाहता है तो ऐसे सपने का अर्थ होता है कि आपको किसी अपने से ही नुकसान होने का खत्रा हो सकता है भविशे में इसके लिए आपको सचेत रहना चाहिए सपने में हाथी को मरते हुए देखने का अर्थ होता है कि आप मांसिक रूप से किसी परिशानी में रह रहे हैं इसी प्रकार सपने में हाथी की सून दिखाई देने का आर्थ आपकी योन इच्छाओं को दर्शाता है यदि आपको सपने में सफेद हाथी दिखाई देता है तो यह गुड लक यानि की भविशे में आपका लक आपका साथ देगा और आपका भविशे पहले से बहतर बनेगा सपने में यदि लड़ाई करके आप हाथी को मार देते हैं तो इसका आठ्थ होता है कि भविशे में आपको धन को लेकर परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है यदि सपने में आपको बहुत सारे हाथी दिखाई देते हैं और आप उनसे डर कर भागते नहीं तो इस सपने का अर्थ होता है कि भविशे में आपको किसी भी अर्चन और मुसीबत से डरने की जरूरत नहीं है आपका शुब होगा तो मित्रो जादा तर हाथी का सपना आना शुब संकेत के रूप में देखा जाता है सौपन शास्त्रो और जोतिश के अनुसार आगे भी हम आपको हाथी के सपने से जुड़े रहत्सेयों के बारे में जानकारी देते रहेंगे तो आज के लिए इतना ही इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सबस्क्राइब करें अपना ख्यार रखें धन्यवाद